दोस्तों, आज हम आपके लिए महात्मा बुद्ध की ऐसी कहानी लेकर आए हैं जिसे सुनकर आपका जीवन बदल जाएगा। हिंसा तो आसान है, लेकिन किसी को अपना बनाना आसान नहीं होता है। कहानी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में अपने विचार अवश्य लिखें। एक अंगुलीमाल डाकू था। वह उन लोगों को मारकर उनकी उंगलियों की माला बनाता था जो उसके इलाके से गुजरता था। उसने कसम खाई कि वो सौ लोगों की उंगलियां पहनेगा। अब तक उसके पास निन्यानवे लोगों की उंगलियां पूरी हो चुकी थीं। एक बार गौतम बुद्ध उसी जंगल के रास्ते से गुजरे। अंगुलीमाल ने गौतम बुद्ध को आते देखा। उसने सोचा कि वह अपनी कसम पूरी करेगा और सौ मारेगा। लेकिन जब उसने गौतम बुद्ध को देखा और उनका सुंदर चेहरा देख उसने कहा कि रे श्रमण, क्या तुझे जान की परवाह नहीं है? यह मेरा इलाका है, अगर तुम यहां से नहीं गए तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। लेकिन तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं है, इसलिए मेरा विचार बदल गया है। मैं फिर किसी दिन सौ पूरे कर लूंगा। गौतम बुद्ध बोले कि हम तो रास्ते पर है, तुम्हें अपनी कसम पूरी करनी है तो तुम सोचो। बुद्ध की इस बात पर अंगुलीमाल बेहद परेशान हो गया। बुद्ध ने डाकू से पूछा कि क्या इस तलवार से तुम इस वृक्ष की डाल को काट सकते हो? तब डाकू ने कहा कि यह कोई बड़ी बात नहीं है। अंगुलीमाल से वृक्ष की डाल एक ही झटके में काट दी। इस पर बुद्ध बोले, क्या तुम अब इसे दोबारा जोड़ सकते हो? यह सुनकर डाकू ने कहा कि यह नामुमकिन है। तब बुद्ध ने कहा, अंगुलीमाल, किसी भी चीज को काटना आसान है, लेकिन उसे जोड़ना मुश्किल है। हम जोड़ने का काम करते हैं, काटने का नहीं। जो काम तुम करते हो वो तो कोई बच्चा भी कर सकता है। गौतम बुद्ध की बातों का असर डाकू पर पड़ा। इसके बाद उसने अपनी तलवार व हथियार फेंक दिए। आ भिक्षु, कह बुद्ध ने उसे दीक्षा दी। सीख, इससे यह सीख मिलती है कि हिंसा तो आसान है, लेकिन किसी को अपना बनाना आसान नहीं होता है। ऐसे ही किसी को तोड़ना आसान है, लेकिन उसे बनाना उतना ही मुश्किल है। कहानी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में अपने विचार अवश्य लिखें।